यदि सदिश ए, सदिश बी, सदिश सी इस प्रकार के इकाई सदिश हैं कि ए डॉट बी बराबर ए डॉट सी बराबर ज़ीरो तथा बी और सी के मध्य कोण पाई बाई सिक्स है, तो सिद्ध कीजिए कि सदिश ए बराबर है प्लस माइनस दो इंटू बी क्रॉस सी। यहाँ हमें ए बी सी तीन इकाई सदिश मिले हैं, अर्थात इनके मापांक एक के बराबर हैं। मॉड्यूलस ए, मॉड्यूलस बी और मॉड्यूलस सी का मान एक है। इसको हमने पहला समीकरण मान लिया। हमें और क्या मिला है? ए डॉट बी बराबर है ए डॉट सी बराबर ज़ीरो। हमें मिला है ए डॉट बी बराबर ए डॉट सी बराबर ज़ीरो। अब ए डॉट बी बराबर ज़ीरो से क्या अभिप्राय है? ए डॉट बी का मान यदि ज़ीरो के बराबर है तो ए और बी लंबवत हैं। इसी प्रकार ए डॉट सी यदि ज़ीरो के बराबर है तो ए और सी लंबवत हैं। तो हमें दूसरी बात क्या मिली है कि ए लंबवत है सदिश बी के और ए लंबवत है सदिश सी के। यह हमारा दूसरा समीकरण हो गया। अब हम जानते हैं कि जो बी क्रॉस सी होता है वो सदिश बी और सी के लंबवत होता है। बी क्रॉस सी से क्या अभिप्राय है? ये वो सदिश है बी क्रॉस सी जो सदिश बी और सदिश सी के लंबवत है। ये बी और सदिश सी के लंबवत है। प्रश्न में हम क्या देखते हैं कि बी और सी के लंबवत क्या है? ए सदिश है। तो प्रश्नानुसार ए सदिश किसके बराबर हो गया? सदिश ए बराबर हो गया plus minus B cross C बटे बी क्रॉस सी का मॉडुलस। ये हमारा तीसरा समीकरण हो गया। इस तीसरे समीकरण में एक बार हम पुनः ध्यान देते हैं कि बी क्रॉस सी जो है, बी क्रॉस सी कौन सा सदिश होता है? जो सदिश बी और सी के लंबवत होता है। और प्रश्न में हमें क्या दे रखा है कि बी के भी लंबवत है ए और सी के भी लंबवत है, है ए। तो इकाई सदिश ए बराबर क्या हो गया? लंब plus minus B cross C बटे बी क्रॉस सी का मॉडुलस। अब हम बी क्रॉस सी का मॉडुलस ज्ञात करते हैं। तो बी क्रॉस सी का मॉडुलस क्या हो गया? बी क्रॉस सी का मॉडुलस हो गया modulus B modulus C sine pi by six, क्योंकि जो बी और सी के मध्य कोण है वो पाई बाई सिक्स है। तो ये मान हो गया बी क्रॉस सी का मॉडुलस, अर्थात modulus B modulus C sine pi by six. Sine pi by six एक बटा दो होता है, बी एक के बराबर है, बी का मॉडुलस एक है, दो इकाई सदिश है। इसी प्रकार सी भी एक इकाई सदिश है। तो मान कितना हो गया? बी क्रॉस सी के मॉडुलस का मान हो गया एक गुणा एक गुणा एक बटा दो, अर्थात एक बटा दो। तो तीसरे जो, जो तीसरा समीकरण है इसमें हम बी क्रॉस सी का मॉडुलस एक बटा दो लिख सकते हैं। तो समीकरण तीन में बी क्रॉस सी का मान रखने पर, अर्थात एक बटा दो रखने पर सदिश ए बराबर हो गया plus minus B cross C बटा एक बटा दो, दो ये अंश में चला जाएगा, अर्थात मान कितना हो गया सदिश ए बराबर प्लस माइनस दो इंटू बी क्रॉस सी, और यही हमें सिद्ध करना है। इति सिद्धम। ए क्रॉस बी का मॉडुलस का मान ज्ञात कीजिए। यदि सदिश ए बराबर है दस, सदिश बी का मॉडुलस बराबर है दो और ए डॉट बी बराबर है बारह, तो यहाँ हम मान लेते हैं कि सदिश ए और सदिश बी में के बीच जो कोण है वो थीटा है। हमने सदिश ए और सदिश बी के मध्य कोण थीटा मान लिया। अब ए डॉट बी हमें बारह के बराबर मिला है, तो ए डॉट बी परिभाषा से हम जानते हैं, डॉट प्रोडक्ट की परिभाषा से ये होता है modulus A modulus B cos theta. Modulus A हमें पता है दस है, मॉडुलस बी हमें पता है दो है, कॉस थीटा हम ज्ञात करना चाहते हैं, ए डॉट बी हमें पता है बारह, मान रख दिया तो बारह बराबर हो गया दस गुणा दो कॉस थीटा, अर्थात कॉस थीटा का मान हो गया बारह बटे बीस, अर्थात तीन बटा पाँच। हमने चार से काट दिया तो चार तीन बारह हो गया, चार पंजे बीस, कॉस थीटा बराबर हो गया तीन बटा पाँच। अब कॉस थीटा से हम साइन थीटा का मान निकाल सकते हैं, तो साइन थीटा हो गया अंडर रूट एक minus cos square theta, under root एक माइनस तीन बटे पाँच का होल स्क्वायर, कॉस थीटा का मान रख दिया, मान कितना आ गया पच्चीस माइनस नौ बटे पच्चीस का अंडर रूट, अर्थात अंडर रूट सोलह बटे पच्चीस, मान आ गया चार बटे पाँच। तो हमने साइन थीटा ज्ञात कर लिया, साइन थीटा है चार बटे पाँच। अब देखो हमें क्या ज्ञात करना है, हमें ज्ञात करना है ए क्रॉस बी का मॉडुलस। तो ए क्रॉस बी का मॉडुलस बराबर हो गया modulus A modulus B into sine theta. Modulus A का मान है हमारा दस, बी का मान मॉडुलस का मान है हमारा दो, साइन थीटा हम ज्ञात कर चुके हैं चार बटा पाँच, मान रख दिया दस गुणा दो गुणा चार बटा पाँच अर्थात सोलह। तो ए क्रॉस बी का मॉडुलस इस प्रकार से हमने अभिष्ट मान ज्ञात कर लिया, मान हमारा है सोलह।